इसराइल आने वाले समय में शायद अमेरिका पर उतना भरोसा ना करे, क्योंकि रिसेंटली Iran के खिलाफ जवाबी कार्रवाई के लिए इसराइल की योजनाओं से रिलेटेड सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स लीक होने की खबर सामने आई है। सीएनएन के अनुसार अमेरिका के दो कॉन्फिडेंशियल दस्तावेज़ लीक हुए, जिनमें इसराइल की सैन्य तैयारियों का खुलासा हुआ। पंद्रह और सोलह अक्टूबर की तारीख वाले ये डॉक्यूमेंट मिडल ईस्ट स्पेक्टेटर नामक एक टेलीग्राम अकाउंट में पोस्ट होने के बाद ऑनलाइन सर्कुलेट होना शुरू हुए। इन डॉक्यूमेंट्स में इसराइल के बचाव अभियान, हमले की योजना और संभावित ईरानी हमलों की आशंका में मिसाइल सिस्टम की तैनाती जैसे कई सीक्रेट शामिल हैं। एक डॉक्यूमेंट ये भी संकेत देता है कि इसराइल के पास परमाणु हथियार है, जिसकी पुष्टि करने में इसराइल हमेशा इनकार करता रहा है। लेकिन डॉक्यूमेंट ऐसा कोई इंडिकेशन नहीं दे रहा है कि इसराइल Iran के खिलाफ परमाणु हथियार इस्तेमाल करने की योजना बना रहा है। अब भले ही यूएसए ने इसके जाँच के आदेश दिए हों, बट इस इंसिडेंट ने इसराइल और अमेरिका के रिश्तों में ट्रस्ट डेफिसिट ज़रूर क्रिएट किया होगा। दुनिया के कौन से पड़ोसी देशों के बीच बिगेस्ट wealth gap देखा जा सकता है? अगर जीडीपी पर कैपिटा के आधार पर इसे देखें तो अमेरिका और मैक्सिको के अलावा और भी कई देश हैं जिनके बीच ये डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा है। ऑस्ट्रेलिया और पापुआ न्यूगिनी के बीच जीडीपी पर कैपिटा का डिफरेंस करीब साठ हज़ार डॉलर से भी अधिक है। इसराइल और इजिप्ट के बीच का अंतर करीब पचास हज़ार डॉलर का है। भले ही रशिया का खुद का आंकड़ा इतना कम ना हो, लेकिन उसके पड़ोसी देश नॉर्वे की जीडीपी पर कैपिटा अधिक होने के कारण दोनों के बीच करीब अस्सी हज़ार डॉलर का अंतर है। मलेशिया और सिंगापुर के फिगर्स भी काफ़ी कॉन्ट्रास्टिंग है। वहीं भारत के पड़ोसी देशों को देखें तो ये चौंकाने वाली बात है कि मालदीव चाइना से भी आगे है। आईएमएफ के 2022 के आंकड़ों के अनुसार भारत का जीडीपी पर कैपिटा लगभग 2350 डॉलर और पाकिस्तान का करीब 1650 डॉलर है। आप भी इस लिस्ट में अगर किसी देश का नाम जोड़ना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। Gold price across the world अपना सारा रिकॉर्ड ब्रेक करते नज़र आ रहे हैं और इंडिया में गोल्ड का प्राइस रिकॉर्ड तोड़ते हुए लगभग अस्सी हज़ार प्रति दस ग्राम पहुँच चुका है। इसका सबसे बड़ा कारण डर को बताया जा रहा है, जो कि इन्वेस्टर्स के मन में है अभी। और ये तीन रीजंस इसके लिए सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। यूक्रेन और वेस्ट एशिया में चल रहा संघर्ष, दुनिया की मेजर इकोनॉमिक्स का स्लोडाउन और अमेरिकन प्रेसिडेंट इलेक्शन के रिज़ल्ट का दुनिया पर होने वाला इम्प्लीकेशन। इन सभी कारणों से इन्वेस्टर सुरक्षित जगहों पर निवेश करना चाहते हैं और सोना उन्हें सुरक्षा प्रदान करता है। यही वजह है कि क्राइसिस के समय में सोने की कीमतें हमेशा बढ़ती हैं। जैसे 2007-8 का ग्लोबल मार्केट क्रैश या 2020 के कोरोना पेंडेमिक के दौरान न केवल इन्वेस्टर्स बल्कि दुनिया भर के सेंट्रल बैंक्स भी अनसर्टेनिटी को देखते हुए अपने गोल्ड रिज़र्व को बढ़ा रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल 2018 से भारत का गोल्ड रिज़र्व करीब 200 परसेंट बढ़ चुका है। फेस्टिवल सीज़न में इन ऊँची कीमतों के चलते ग्राहकों की संख्या कम होने की खबर बताई जा रही है।